सो, हे दोस्तों and welcome back to another video और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रैगन बॉल जी की मूवी के बारे में। इसके अलावा बोरुटो चैप्टर 80 भी बाहर निकल के आ चुका है जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इसलिए चलो बिना किसी देर के आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एज यूजुअल हम लोग बात करें अपने सबसे पहले अपडेट के बारे में जो कि आता है ओशिनोको के बारे में जिसने सरपास कर दिया है डीमन स्लेयर को और वो बन चुका है एनिमे ऑफ द वीक और यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो कि top ten anime of the week में ओशिनोको का एनिमे जो है वो demon slayer swordsmith village arc को सरपास करके नंबर वन पोजीशन पे आ चुका है। और सच बताऊं तो अगर आप लोगों ने भी इस एनिमे को अभी तक नहीं देखा है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोग इस एनिमे को जाकर जरूर देखना। ये एनिमे जो है वो आप लोगों को नेटफ्लिक्स के ऊपर अवेलेबल है, तो आप लोग चाहो तो वहां से जाके इस एनिमे को देख सकते हो। इसके अलावा हम लोग बात करें अपने नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि आता है ईटीवी बाल भारत को लेकर। तो जैसा कि हम लोग को बहुत टाइम पहले लीक पता चल गई थी कि ईटीवी बाल भारत के ऊपर डिटेक्टिव कोनन की सीरीज आने वाली है और इसी को लेकर हम लोग काफी टाइम से इंतजार कर रहे थे कि ईटीवी बाल भारत जो है वो कब इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट करेंगे या फिर रिलीज डेट बताएंगे। बट इसी को लेकर ईटीवी बाल भारत ने कल अपने Instagram- पे एक पोस्ट किया था जहां पे वो डिटेक्टिव कोनन सीरीज के बारे में गेस करने के लिए कह रहे हैं ऑडियंस को, और गेस करने के साथ साथ उन्होंने यहाँ पे रिलीज डेट भी बताई है कि वो सरप्राइज जो है वो ट्वेंटी अप्रैल को रिवील होने वाला है। और ट्वेंटी अप्रैल को क्या रिवील होने वाला है वो हम सभी को पता है कि वो डिटेक्टिव कोनन की सीरीज है जो कि हम लोग को देखने को मिलेगी ईटीवी बाल भारत पर। बट अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ट्वेंटी अप्रैल को आप लोग को पूरी सीरीज ही देखने को मिल जाएगी टीवी पर, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली अभी हम लोग को फोर टू टेन डब से पता चला है कि इसकी हिंदी डबिंग जो है वो स्टार्ट नहीं हुई है और अभी इसकी हिंदी डबिंग के सिर्फ ऑडिशन चल रहे हैं, जो कि सच बताओ तो शायद हो सकता है कि डिटेक्टिव कोनन की सीरीज जो है वो थोड़ी सी डिले हो जाए या फिर थोड़ा सा टाइम लगे आने में। बट देखते हैं ईटीवी बाल भारत क्या रिवील करते हैं ट्वेंटी अप्रैल को। होप करते हैं कि वो लोग रिलीज डेट ही बता दें। बट आप लोग क्या ओपिनियन है ईटीवी बाल भारत को लेकर, आप लोग मुझे comment में जाके जरूर बता देना। इसके अलावा हम लोग बात करें अब अपने नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि आता है कार्टून नेटवर्क इंडिया को लेकर, जिसके ऊपर Dragon Ball Z Cooler Revenge की मूवी का एक ऑफिशियल हिंदी प्रोमो बाहर निकल के आ चुका है। और इस प्रोमो को देखने के बाद मैं एक चीज तो साफ कह सकता हूं कि शायद इस मूवी का आप लोगों को ओल्ड डबिंग देखने को ना मिले, क्योंकि इस प्रोमो के अंदर जो कार्टून नेटवर्क ने हम लोग को डबिंग दिखाई है वो एक तरह से शायद हो सकता है कि न्यू डबिंग हो। और सच में अगर ऐसा होता है कि इस मूवी की हम लोग को ओल्ड डबिंग की जगह न्यू डबिंग देखने को मिले तो मैं काफी ज्यादा डिसअपॉइंट हो जाऊंगा सीएनआई से, क्योंकि टू बी ऑनेस्ट मैं इसकी ओल्ड डबिंग देखना ज्यादा पसंद करूंगा, क्योंकि इसकी ओल्ड डबिंग में ज्यादा नॉस्टैल्जिया वाली फीलिंग आएगी। बट डबिंग के अलावा भी अगर हम लोग मूवी के सेंसरशिप के बारे में बात करें तो अगर आप लोग को लगा हो कि सीएनआई ने इस बार सेंसरशिप नहीं किया होगा इस मूवी के अंदर तो आप लोग बिल्कुल गलत सोच रहे हो, क्योंकि कार्टून नेटवर्क ने इस मूवी के अंदर काफी सेंसरशिप किया है। मतलब ये मूवी टोटल एक घंटे की है, बट इस मूवी के अंदर हम लोग को पंद्रह मिनट के सीन काट दिए गए हैं, जो कि सच बताओ तो उत्तम पाल सर जो है वो मुझे काफी ज्यादा डिसअपॉइंट करते हैं हमेशा अपनी सेंसरशिप में। और सच में यार काफी ज्यादा बुरा लगता है, मतलब थोड़े बहुत सीन कट होते हैं तो मान भी सकते हैं कि हाँ बहुत ज्यादा ब्लड वाले सीन होंगे इसलिए कट हो गए होंगे, बट ये लोग इतना सेंसर करेंगे तो हम लोग फिर टीवी पे देखें क्या, मुझे वही समझ में नहीं आ रहा है। बट फिर भी अगर आप लोग को सेंसरशिप और न्यू डबिंग से कोई फर्क नहीं पड़ता है तो आप लोग इस मूवी को देख सकते हो इस संडे को। ये मूवी संडे को दिन के बारह बज के पंद्रह मिनट पे देखने को मिलेगी कार्टून नेटवर्क पर, तो आप लोग जाके इस मूवी को जरूर देखना और इसे सपोर्ट करना। इसके अलावा आप लोग को ड्रैगन बॉल जी की मूवी को न्यू डबिंग के साथ देखना है या फिर ओल्ड डबिंग के साथ देखना है, आप लोग वो भी मुझे comment में जाके बता देना।
इसके अलावा हम लोग बात करें अब अपने बोरुटो के चैप्टर 80 के बारे में, जो कि अब बाहर निकल के आ चुका है। और कैसे हम लोग को हर बार बोरुटो के चैप्टर में बहुत ज्यादा अनएक्सपेक्टेड चीजें देखने को मिल रही है आजकल। तो इसी तरह ये वाला चैप्टर भी काफी ज्यादा खतरनाक देखने को मिला है, क्योंकि इसके अंदर भी हम लोग को काफी अनएक्सपेक्टेड चीजें देखने को मिली है। क्योंकि जैसा कि आप लोग को याद होगा कि पिछले चैप्टर में हम लोग को देखने को मिला था कि बोरुटो कवाकी जो है वो एक दूसरे से स्विच हो चुके थे एडा की पावर की वजह से। और इसी चैप्टर में हम लोगों को आगे देखने को मिलता है कि एडा की जो पावर है वो शारदा या सुमेरे के ऊपर इफेक्ट नहीं होती है, जिसकी वजह से वो दोनों काफी ज्यादा कंफ्यूज हो चुके हैं कि आखिरकार यहाँ पे हो क्या रहा है, सब बोरुटो पीछे क्यों पड़े हुए हैं। और फिर शारदा भी ये चीज रियलाइज करती है कि बोरुटो ने कुछ भी नहीं किया है, फिर भी बोरुटो जो है वो सबके नजर में बुरा बन चुका है, जिसकी वजह से शारदा जो है वो अपने डैड से हेल्प मांगती है कि वो बोरुटो की हेल्प करे। हालांकि हम लोग को दिखाया गया है कि सासुके भी इस पावर से इफेक्ट हो चुका है और अब सासुके भी बोरुटो के बारे में भूल चुका है। और फिर हम लोगों को नेक्स्ट पैनल के अंदर एक काफी एपिक चीज देखने को मिलती है कि बोरुटो और शारदा के बीच का जो रिलेशन है वो रिलेशन या फिर वो बॉन्ड इतना ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है कि शारदा जो है वो अपने इमोशन को कंट्रोल नहीं कर पाई और उसका मांगेक्यू शारिंगन फिर एक्टिवेट हो जाता है, जो कि काफी ज्यादा देखने में एपिक लग रहा है। और फिर सासुके भी ये चीज देखने के बाद काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और फिर वो शारदा की हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है। और फिर हम लोग दिखाया जाता है कि सासुके जो है वो बोरुटो की हेल्प करता है। और इस बार सासुके ने भी एक चीज नोटिस की कि बोरुटो के अंदर इस बार मोमोशिकी है ना कि कवाकी के अंदर, इसकी वजह से सासुके जो है वो काफी ज्यादा सोचे पड़ जाता है कि आखिरकार हो क्या रहा है। बट इसके बाद जो बोरुटो और सासुके के बीच की जो कॉन्वर्जेशन चलती है बीच में वो काफी ज्यादा एपिक लगती है, मतलब उसके अंदर के हर एक वर्ड जो है वो काफी ज्यादा गूजबम्प देते हैं। और इसके आगे स्टोरी में हम लोग को एक और अनएक्सपेक्टेड चीजें देखने को मिलती है कि एडा जो है वो बोरुटो के पास आती है, क्योंकि एडा यहाँ पे खुद समझ जाती है कि ये सब जो कवाकी कर रहा है वो सब गलत है। और इसके बाद हम लोग को यहाँ पे एडा और बोरुटो का भी कॉन्वर्जेशन दिखाया जाता है, जो कि काफी ज्यादा कमाल का लगा था मुझे। और इन सब के बाद जो बोरुटो जो आगे लाइंस कहता है वो सभी लाइन जो है वो लिटरली मुझे गूजबम्प्स दे रही थी, क्योंकि यहाँ पे बोरुटो कह रहा होता है कि इसमें कवाकी की भी कुछ गलती नहीं है, कवाकी जो है वो सिर्फ उतुत्सुकी को खत्म करना चाहता था, बट यहाँ पे सिर्फ बोरुटो ही कमजोर है, जिसकी वजह से बोरुटो जो है वो अब स्ट्रॉन्ग बनने की तैयारी करने जा रहा है। और यहाँ पे बोरुटो साफ साफ कहता है कि वो इतनी जल्दी हार नहीं मान सकता है, क्योंकि उसके रगों में उसके डैड यानी सेवेंथ होकागे का खून दौड़ रहा है। और साथ ही साथ वो अपनी मॉम और अपने दादाजी यानी फोर्थ होकागे मिनाटो नामिकाजे के बारे में कह रहा होता है कि उन दोनों का भी खून जो है वो उसके रगों में दौड़ रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट उसके अंदर कोनोहा का will of fire है, जिसकी वजह से वो इतनी जल्दी गिव अप नहीं कर सकता है। और फिर उसके बाद हम लोग को लास्ट पैनल में देखने को मिलता है कि बोरुटो जो है वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है और अब बोरुटो सबको बैडस बन के दिखाने वाला है, क्योंकि वो बोरुटो उजुमाकी है, ऐसा वो लास्ट में कहता है। और ये बोरुटो का चैप्टर 80 यहीं पर खत्म हो जाता है और ये chapter literally god level chapter था। और सच बताऊं तो ये चैप्टर मैंने पढ़ना स्टार्ट किया तब ये चैप्टर कब खत्म हो गया वो पता भी नहीं चला। हालांकि इसके बाद हम लोग को एक न्यूज पता चली है बोरुटो के मांगा को लेकर कि बोरुटो का मांगा जो है वो फोर मंथ्स के लिए ब्रेक ले रहा है। और अब बोरुटो का नेक्स्ट चैप्टर यानी चैप्टर 81 जो है वो आप लोग को अगस्त 21 को देखने को मिलेगा, जिसको सुनने के बाद लिटरली मैं काफी ज्यादा उदास हो गया। मतलब बोरुटो का चैप्टर जो है वो इतना ज्यादा इंटरेस्टिंग और पीक पे चल रहा था और अब सडनली बोरुटो का मांगा भी ब्रेक पे जा चुका है उसके एनिमी की तरह, जो कि कम ऑन यार ऐसा नहीं करना चाहिए था। मतलब बोरुटो का मांगा यार काफी अच्छा चल रहा था, मुझे बोरुटो के मांगा के बारे में और जानना था। बट अब काफी सारे लोगों का ये प्रिडिक्शन है कि बोरुटो का मांगा रिटर्न करेगा अपने Timeskip के साथ, क्योंकि अब बोरुटो का चैप्टर 80 देखने के बाद अब सबको समझ में आ चुका है कि Timeskip जो है बहुत जल्द आने वाला है और अब बोरुटो जो है वो अपनी ट्रेनिंग पे जाने वाला है, ऐसा हम लोग को चैप्टर 80 में देखने को मिला है। और अब वो विलेज तभी लौटेगा जब वो स्ट्रॉन्ग बन जाएगा।
तो एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि बोरुतो जो है वो अपने Timeskip के बहुत ही ज्यादा नजदीक पहुंच चुका है। बट अब देखते हैं हम लोग को आगे फ्यूचर में क्या देखने को मिलता है। हालांकि मैं तो बोरुतो के न्यू चैप्टर के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। आप लोग क्या ओपिनियन है आप लोग मुझे comment में जाके जरूर बता देना। इसके अलावा बस आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। I hope करता हूँ आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो जाके इस वीडियो को लाइक कर दो और, और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर देना। और अब मैं मिलता हूँ बस तुम लोगों से ऐसी ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।